Hi everyone, welcome my channel Asha Saxena. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं PEEL OF MASK. और ये PEEL OF MASK face पर किस तरह से लगाया जाता है और किस तरह से हटाया जाता है, कितने टाइम के बाद में हटाना चाहिए, ये सारी जानकारी आपको हम देंगे। और ये बिगनर्स के लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो होगा। प्लीज़ आप till to end video watch करिए, तभी आपको अच्छे समझ में आएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक छोटी सी बेल आइकॉन है जिस पर आप क्लिक कर दीजिए। बटन ऑन होते ही आपके पास हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहेंगे और आप हमारे वीडियो का पूरा पूरा लाभ उठा सकेंगे। ये देखिए मेरे क्लाइंट हैं ये, इनका फेस आप देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छा है, स्किन भी अच्छी है, ज़्यादा ऑयली स्किन भी नहीं है, ड्राई स्किन भी नहीं है, लेकिन इनके wrinkles काफ़ी हो गए हैं। एज के अकॉर्डिंग इनके ज़्यादा रिंकल हैं। स्किन को टाइटनिंग करने के लिए, स्किन टाइट करने के लिए और स्किन पर ग्लो लाने के लिए, फाइन लाइन को रिमूव करने के लिए हम PEEL OF MASK का यूज़ करते हैं। और ये देखिए हमने यहाँ एवर यूथ का जो आपको PEEL OF MASK दिखाया है, ऑरेंज वाला बहुत अच्छा है। अभी दो तरह का था, लेमन का भी था, ऑरेंज का भी था, लेकिन ऑरेंज वाला PEEL OF MASK हम करके आपको बताएंगे। और करने का तरीका आप देखिएगा कि किस तरह से करना चाहिए, ये आप विशेष तौर से देखिए। सबसे पहले फेस पर कोई भी कार्य करते हैं तो हम स्किन को क्लीन करते हैं। ये एवर यूथ के जो दिखा रहे हैं हम, दो तरह के हैं। ऑरेंज वाला हम करके बताएंगे इनके फेस पर, जो काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। स्किन को टाइट करने के लिए और जो छोटे-छोटे रोए होते हैं उनको भी रिमूव करने के लिए हम इस PEEL OF MASK का यूज़ करते हैं। स्किन पर ज़्यादा झुर्रियाँ जब हो जाती हैं, रिंकल हो जाते हैं और हमारी स्किन एकदम ढलक जाती है, जो बहुत ही गंदे पोजीशन में दिखाई देती है, उन सबको रिमूव करने के लिए हम PEEL OF MASK का यूज़ करते हैं। ये देखिए एक फेस के अकॉर्डिंग हमने कांच के बाउल में लिया है, आप प्लास्टिक के में भी ले सकते हैं, लेकिन करने का तरीका एक ही होना चाहिए, पीतल या स्टील के बर्तन में हमको नहीं लेना है। और ये लगाने का तरीका देखिए, सबसे पहले तो फेस क्लीन किया और मेरी जो क्लाइंट है इन्होंने ब्लीच करवाया था, इसलिए अब इनके हम बिल्कुल भी फेस क्लीन है तो दोबारा नहीं करेंगे। ये लगाने का तरीका देखिए आप, हम आई लैशेस को और हेयर को छोड़कर अप्लाई करेंगे फेस पर। इसके अलावा किसी भी तरह के अगर दाने फुंसी वगैरह हो रहे हैं तो उन पर भी अप्लाई नहीं करेंगे हम। हम इन चीज़ों को अवॉइड करते हुए ही अप्लाई करेंगे।
और ये आप देखिए कि इस तरह से हमने कांच के बाउल में लिया और उसको मिक्स कर दिया। एक बार क्योंकि रखा हुआ होता है ट्यूब में तो उसको मिक्स कर लेना चाहिए। और लगाने का तरीका देखिए, आप फिंगर से भी लगा सकते हैं, लेकिन हम पार्लर में अगर लगाते हैं तो फिर हम इसी तरह से लगाते हैं। और ये चिन के नीचे का जो पोर्शन है वहाँ हम नहीं ले जाएंगे, केवल डायरेक्शन का ध्यान रखेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ हम इसको लगाते हुए जाएंगे। और ये नोज़ के पास जो एरिया होता है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स बहुत होते हैं, तो उस पोर्शन को भी हम अवॉइड नहीं करेंगे। लगाने का तरीका देखिए, ये हम नीचे से ऊपर की साइड में लेते हुए आए और इस तरह से हेयर को बचाते हुए हम इसको लगाएंगे। आई लैशेस को अवॉइड करेंगे, बचाने का काम हम बिल्कुल करेंगे, जिससे कि आई लैशेस चिपक ना जाएं और हमारी आंखों को नुकसान पहुंचे। ये देखिए इस तरह से एक साइड का बहुत ही आसानी के साथ में लग गया और आप देख रहे हैं इसमें बहुत ही भीनी भीनी खुशबू आ रही है। ए, संतरे में आप जानते हैं कि विटामिन सी सबसे ज़्यादा होता है और हमारी स्किन के लिए सबसे ज़्यादा लाभकारी होता है। स्किन को ग्लो पहुंचाने का काम और Tanning रिमूवल का काम, इसके अलावा देखिए स्किन को हाइड्रेट करने का काम, या फिर हम कह सकते हैं कि स्किन में जो dark circles होते हैं उनको भी रिमूव करने का काम ये विटामिन सी का होता है, जो काफ़ी हद तक हमारी स्किन के लिए लाभकारी होता है। लगाने के बाद में हम इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे और ये क्लाइमेट के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर बरसात का मौसम है थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है, सर्दी का मौसम है तब भी थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है, गर्मी के मौसम में ये बहुत ही जल्दी सूख जाता है। तो इसमें थर्टी मिनट्स तो हमको देने ही होते हैं और ये PEEL OF MASK सूखने के बाद ही उतारा जाता है। बस ये ध्यान देने वाली बात है। दूसरा ये भी ध्यान देना है कि हमको चिन के नीचे के एरिए पर नहीं लगाना है। वो इसलिए नहीं लगाना है क्योंकि अगर हम वहाँ लगाएंगे तो फिर ये बिल्कुल हमारे चिन से ठीक से उतर नहीं पाएगा और रिंकल नेक एरिया पर होते हैं, तो इसलिए उस पोर्शन को अवॉइड करते हुए लगाना है। ये देखिए आंखों के पोर्शन को हमने छोड़ा है और सारे फेस पर अप्लाई किया है। अंडर आइज में आप देख रहे हैं थोड़ा दूर से लेना है, यहाँ तक कि पलकें उस तक वहाँ ना पहुँचे। और ये हम बताते हैं आपको कि PEEL OF MASK के लगाने का तरीका तो ये आपने देखा, हटाने का तरीका भी आपको दिखाएंगे। PEEL OF MASK हमारी स्किन को ग्लो पहुंचाने का काम करता है, स्किन को टाइट करता है। इसके अलावा जो एंटी रिंकल वाली चीज़ होती है उसको रिमूव करता है और सूखने के बाद में ही इस पील ऑफ को हटाया जाता है। ये देखिए इस तरह से पूरा सूखने के बाद में फेस एकदम अलग नज़र आ रहा है और इसको फिर हम हटाएंगे। इसके अलावा देखिए हमारी स्किन के अंदर तक की लेयर तक पहुंचकर ये एक स्किन को हाइड्रेट करता है। जो सेल्स होते हैं बहुत ज़्यादा डेड सेल्स हो जाते हैं स्किन के अंदर, उनको पुनर्जीवित करने का भी काम करता है। blood circulation पूरा होता है, क्योंकि जब इसको हटाएंगे तो नेचुरली blood circulation बढ़ जाता है। और जो छोटे-छोटे रोए होते हैं, अनवांटेड हेयर होते हैं, उनको भी रिमूव करता है। फेस पर देखा है कुछ लोगों के तो बहुत ज़्यादा होते हैं अनवांटेड हेयर, तो उन हेयर को भी बिल्कुल रिमूव कर देता है। हमारी स्किन एकदम टाइट दिखाई देती है, स्किन ग्लो करती है और किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है। ये आफ्टर फोर्टी इयर्स बाद ही PEEL OF MASK का काम करना चाहिए, इससे पहले नहीं करना चाहिए। अगर किसी किसी के मान लीजिए थर्टी ईयर में ही रिंकल हो गए हो जाते हैं, क्योंकि वो घर बैठे उपचार अगर लेडीज़ करती रहती हैं तो कहीं ना कहीं साइड इफ़ेक्ट होता है और स्किन एकदम बेजान हो जाती है, निढाल हो जाती है और लटक जाती है। तो उस पोजीशन में आ, हम देखते हैं कि आजकल कम एज वालों के भी wrinkles काफ़ी हो जाते हैं, उनको भी हम कर सकते हैं। ये फेस की स्किन के ऊपर डिपेंड करता है। और ये रोम छिद्र को खोलकर सारी गंदगी बाहर निकाल देता है PEEL OF MASK, और बारीक हेयर को बिल्कुल रिमूव करता है, जिससे हमारी स्किन में फेयरनेस आती है, स्किन में टाइटनेस आती है, स्किन ग्लो करती है, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम और dark circles की प्रॉब्लम को भी रिमूव करता है। जो सेल्स बहुत ज़्यादा जीवित होते हैं तो नेचुरल वे में हमारी स्किन ग्लो करती है और अंदर तक की लेयर तक पहुंचकर सारी गंदगी बाहर निकल जाती है। ये देखिए इस तरह से धीरे धीरे पहले अब सूख गया है, हम हाथ से टच करके देखा सूख गया है। सूखने के बाद में पहले कॉर्नर्स हम धीरे धीरे हटाएंगे, आप देख रहे हैं इस तरह से कॉर्नर्स हटाएंगे और अब उसके बाद में हम पील ऑफ को हटाने का काम करेंगे। ये ध्यान रखेंगे कि नीचे से ऊपर की साइड ही हमको पील ऑफ को हटाते हुए ले जाना है, ऊपर से नीचे नहीं आना चाहिए। वैसे हमने काफ़ी एड्स देखे हैं उसमें ऊपर से नीचे बताते हैं, लेकिन बिल्कुल गलत बात है, ये नीचे से ऊपर की साइड ही हमको स्किन को स्ट्रेच करना चाहिए। ये देखिए फेस का आंकड़ा इस तरह से नज़र आ रहा है और काफ़ी हद तक पूरा पूरा ये निकल गया है पील ऑफ। ये रबर की स्टाइल में हो जाता है सूखने के बाद में। तो विश्वास है फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। और स्किन देखिए आप बहुत ही सॉफ्ट एंड सिल्की नज़र आ रही है, जिससे कि एकदम एक फेशियल से भी ज़्यादा ग्लो आ गया है इसमें। तो अगर हम फेस मास्क ठीक से लगाते हैं तो उसका नज़ारा हमको बिल्कुल अलग दिखाई देता है। एक रिंकल वाली प्रॉब्लम ख़त्म होने के बाद में स्किन टाइट दिखाई देती है और ग्लो करती है। तो ये रहा एक आपके सामने हमने जो पेश किया ये PEEL OF MASK का नज़ारा, और ये हमने लगाते हुए भी बताया, हटाते हुए भी, विश्वास है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए और नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ, नए काम के साथ, नए अंदाज के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए ओके बाय, थैंक यू।